आज हम बड़ा ही controversial topic डिसकस करने वाले हैं और वो है कि आपको data science और coding में career बनाना है उसके लिए college degree की ज़रूरत है की नहीं? जी हाँ मैंने बहुत सारे लोग देखे हैं जो without college degree अच्छा career बनाया है और वीडियो के end में आपको मैं कुछ real life example दिखाऊंगा उन लोगों के नाम बताऊंगा जिनोंने college degree के बिना या तो फिर relevant background के बिना data science और coding में अच्छा career बनाया है इस वीडियो को हम two section में divide करेंगे सबसे पहले हम यह देखते है कि कुछ बड़े लोग जैसे कि Elon Musk उनका क्या कहना है college degree के बारे में say people like Bill Gates, Larry Ellison, Steve Jobs these guys didn't graduate from college but if you had a chance to hire them of course that would be a good idea Business Insider पे यह article था जिसमें Apple के CEO Tim Cook ने बताया कि आपको college की degree की जरुरत नहीं है अगर आपको successful बनना है तो और उनका main reason यह कहने का यह था कि जो college में सिखाया जाता है और जो industry में जो skills की जरुरत है उस दोनों में बहुत बड़ा mismatch है तो यह बात उन्होंने बताया थी तो article यह मैं आपको link में नीचे video description में डूंगा तो आप यह देख सकते हो और significant जो portion Apple के employee है उनके पास पूरी 4 यर की college की degree नहीं होती है तो Apple में जो लोग hire होते है बहुत सारे लोग without degree के hire होते है उनके practical knowledge के basis पे Glassdoor एक बड़ी ही hiring और employer review की एक website है जिसमें उन्होंने बताया है कि बहुत सारी companies है आजकल जो without college degree hire करती है जैसे कि Google है, Onsen Young है, हमने already Apple की बात की तो यह सारी companies कोई भी degree के बिना आपको hire करेगी जैसे Apple है यह लोग अपका practical knowledge देखते है और हम थोड़ी देर में बात करते है कि अगर college की degree नहीं देखते है तो भाया देखते क्या है उसकी हम बात करने वाले लेकिन पॉइंट इस यह article आप पढ़िये तो इसमें दिखाया गए कि यह सारी companies में आगर आपको hire होना है तो college की degree ज़रूद नहीं है इन्होंने सिर्फ 15 company mention कि यह एक्ट्विट में बहुत सारी companies है जिसमें आपको college की degree की ज़रूद नहीं है आप YouTube में जाके यह सर्च करो importance of college degree in coding career बहुत सारे article मिलेंगे जिसमें बहुत सारे successful लोग यह बताते हैं कि college की degree बहुत सारे cases में useless होती है कई बार आपको देखो यहाँ पर एक इस person का example है जो जुनोंने without computer science degree software engineer बन लिया बहुत सारे bootcamp चलते रहते हैं तो bootcamp में लोग जाके fast-paced learning करके भी एक programmer की या तो फिर data science की job ले सकते हैं कई बार मैं जब मेरे subscribers से बात कर रहा हूं तो लोग मेरे को argue करते हैं कि बाई साब US में चीजे different है वो तो progressive nation है इंडिया में तो college degree लोग मांगते है चलो मैं पहले आपको थोड़े example discuss करता हूं जहां पर without college degree लोगोन अच्छा career बनाया है सबसे पहला example तो है अबदुल का जो एक Zoho करके एक अच्छी company है जिसमें software engineer के तरीके से काम करते है वो पहले security guard थे उनके पास सिर्फ 10th जो standard है उतना ही education है वो कभी college नहीं गए और उन्होंने खुद coding से के software engineer की job ले ली आठ साल से programming कर रहा है काफी successful software engineer है उनकी एक LinkedIn में पो आया था कि उन्होंने कैसे coding सिखा और कैसे इतना अच्छा career बनाया college degree के बिना ये इंडिया में हुआ है चैन्ने में तो ये एक अच्छा example है ये LinkedIn की post मैं आपको साथ share कर रहा हूं आप जरूर read कीजिए बहुत ही inspirational है दूसरा एक example है तनुल सिंग का जो कि एक mechanical engineer है उन्होंन अपने mechanical engineering के study में data science में interest pick up किया और केगल पर बहुत सारी practice की और उसके performance के basis पे उनको directly data scientist की job मिल गए उनके पास कोई data science या computer science की degree नहीं है फिर भी वो आज एर पहले data scientist के तोर से काम किया और अभी वो एक machine learning engineer के तरीके से काम कर रहे है उनके साथ मैंने एक video किया था आप व बहुत सारी interesting tips मिलेगी तो यह दूसरा example है जहां पर एक person के पास relevant college degree नहीं है उनके पास mechanical की degree है लेकिन पर या data scientist में अगर hire होते है तो mechanical का बहुत महला थोड़ा बहुत math काम में आ जागा उसके अलाब कुछ काम में नहीं आता तो भी इन्होंने खुद से kegle platform का use करके अप मेरे सब्सक्राइबर है राजसें के छोटे से टाउन में रहते है वो तीसरे एर कॉले अपर पर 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 से कमाते थे और उन्होंने सारी जो स्किल है कोडिंग स्किल कुछ से सीखिए उनको कॉलेज में कोई इंटरस नहीं था कॉलेज में टीचर्स अच्छा नहीं पढ़ाते थे उनको बैरली वो पास होदे उनके 50% मार्स आदे थे फिर भी खुद से कोडिंग सीख के फ्रीलांसिंग करके अच्छा करियर बनाया आज वो एक सक्सेस्फुल फ्रीलांसर है अपड़ पर पर और रेगिलर जॉब में लोग जो पैसे कमाते हैं उससे भी ज्यादा पैसे वो कमाते हैं अगें ये इंडिया में हुआ है राजस्थान के एक बहुत ही चोटे से टाउ जुद्वां से है तो आपको और ये तो मैंने दुक टीन एक्सफेल के अचिन किया अच्छली बहुत सारे इक्जाम्पल से मैं बहुत सारे लोगों के साथ इंट्रक्श करता हूँ मेरे यूटीब चैनल के जरिए तो बहुत ही सारे में एक्जाम्पल दे रहा हूँ जहां पर लोगे पास एधर college degree नहीं होती है या तो फिर relevant college degree नहीं होती है, you know, mechanical engineer होते है और वो data scientist बन जाते है, बहुत सारे example दोस्तों हो रहे है, वो भी इंडिया में, जी हाँ, आपको आपका थोड़ा mind open करने की जरूत है, मेरो को पता है, बहुत सारी companies, अभी भी वो degree का वो उनक आपको डिगरी की जरूत नहीं है, तो जब Google, Amazon, Facebook जो lead company होती है, वो कुछ example जब set करती है, तो बाग की सारी companies को वो follow करना ही पड़ता है, आसे कुछ साल पहले Google, Amazon, fang companies इसको बोलते है, उन्होंने cloud की माला जपी, कि cloud करना है, cloud करना है, तो पूरे world ने अब cloud, cloud चालू कर दि तो सारे लोग उनको follow कर रहे है, सारी जो company होती है, right, Infosys, TCS, even service-based company, वो अभी AI, machine learning में, अभी वो पड़ गए है, तो usually कैसे काम होता है, कि जो lead companies, fang companies, जो example set करती है, बागी सारी companies को, वो follow करना ही पड़ता है, अगर वो follow नहीं करते है, तो वो competition में पीछे रह जाते है, त यहां पे आपको without college degree वो hire कर लेगे, लेकिन, चीज़े बहुत fast change हो रही है, next 5 साल में ऐसा trend आएगा, कि ज़्यादा से ज़्यादा company without college degree hire करेगी, अब आपको है ना, पूरी situation को recruiter के standpoint पे समझना है, आप मेरे को ऐसा बोलते हो कि भईया, मेरे पास computer science की degree नहीं है, मैं apply कर र अच्छा package है, तो एक job push के लिए 1000 application आती है, अब recruiter को कुछ criteria होता है, उसके basis पे application को filter करना पड़ता है, तो अगर आपके पास computer science की degree भी नहीं है, और अगर special contribution नहीं है, जैसे आपने कोई open source में contribute नहीं किया, या तो फिर केगल में अच्छी rank नहीं, या तो फिर कोडिंग competition participate नहीं किया, या तो फिर आपने LinkedIn पे special networking नहीं किया, जो आपके referral नहीं लाए, तो आपको of course call नहीं आएगा यार, मतलब वो obvious सी बात है, आपको मेहनत करनी पड़ेगी, कोई shortcut नहीं है यहाँ पे, तो अगर आपके पास college की degree नहीं है, तो आपको कुछ other activities करनी पड़ती है, जिनसे आपका resume strong लगे, अगर मैं अगर hiring करना हूँ, अगर recruit resume में पहली line यह है, कि भया मेरी stack overflow पे यह rank है, या तो फिर केगल में मेरी यह rank है, तो of course, अगर आपके पास relevant degree नहीं है, तो भी आपको interview call आना ही आना है, तो आपको दूसरे platform पे ज्यादा मेहनत करनी है, अगर आपको college degree अगर आपके पास relevant नहीं है, तो अब college में जाने के कुछ benefits है, जैसे आप college में जाता हो, तो sports activity में participate करता हो, cultural events में participate करता हो, आप बहुत सारे अच्छे friend बनाते हो, you know, आप दोस्तों के साथ networking करते हो, मजे करते हो, तो यह सारे बहुत beautiful aspect होते है college में जाने के, तो आपको इन सब reasons से, मैं यह नहीं बोड़ा कि college में नहीं जाना चाहिए, अगर आप afford कर सकते हो, तो college में जाओ, आप activities में, sports में participate करते हो, तो बहुत सारी soft skills सिखते हो, जो आपको आपके career में eventually useful होगी, ठीक है, आप अगर कोई sports की event manage करते हो, तो आप बहुत सारी management skills, you know, team building activities ego management, conflict resolution, बहुत सारी important soft skills सिखते हो, जो आपके career में बहुत useful होगी, तो college में जाने के यह सारे benefit है, लेकिन अगर college बहुत expensive है, आप अगर afford करने ही सकते हो, तो disappoint मत हो, क्योंकि आप दूसरे platform जैसे के, kegle पे open source, वो सारे जो मैंने बताया हो, उस पे आप practice करकर के, आप एक time, जो syllabus होता है, वो outdated होता है, जैसे अभी 2021 चल रहा है, मैंने देखा है, अभी भी बहुत सारी college python नहीं पढ़ाती है, वो अभी C++ पे टिकी होई है, तो अगर python या तो जावस्क्रिप्ट जो ज्यादा popular languages है, वो आप पढ़ाओ, आपके courses outdated है, जो teachers college में पढ़ाते है, उनको आपको आफन, you know, industry का experience नहीं होता है, तो अगर आपको industry का experience नहीं है, तो वो industry के use case को आप relate मतलब करना difficult होता है, teachers अच्छे होता है, लेकिन वो industry के साथ, वो connect करना काफी difficult हो जाता है, college इसका दूसरा एक problem, जो really college का problem नहीं है, लेकिन वो student का problem है, वो यह है कि आपको, आपक अच्छा नहीं है computer engineering में, लेकिन आपके friends, आपके family, आपके, you know, parents, वो आपको pressure कर रहे है, और अगर आप computer engineer बनते हो, आप अच्छे engineer नहीं बनोंगे, वो three idiot movie में बोला है ना, कि अगर लता मंगे इसकर को cricket खेलने को कोई बोलेगा, या तो फिर सचिन तैनल को को बोलेगा क तो वो अच्छा नहीं कर पाएंगे, तो आपको ये दिखना है कि आपको अच्छा क्या लगता है, आपके interest जादा किसमें है, कॉलेजिस में move to the time मैंने देखा है कि यार, लोग वो हना herd mentality follow करता है, कि सब लोग computer engineer बन रहे हैं, तो मैं भी बन जाओ, मैं अभी एक college में मेरे क कोन लोगों ने approach किया, बोला कि आप data science का एक seminar दो, तो मैंने seminar दिया, वो लोग बोल रहे थे कि 600 students आएंगे, लेकिन जब मैंने देखा तो सिर्फ 35 students आए, तब मैंने को पता चला, कि यार, इस 600 students में सिर्फ 30-35 लोगों को ही interest है, बाकि किसी को interest ही नहीं है, बस अपने पिता तो होता ही नहीं है, तो colleges का major issue मेरे को ये लगता है, कि students को either social pressure है, या तो फिर उनको खुद clarity नहीं मुझा करना क्या है, और वो commit कर लेता है, चार साल के degree की course में, आपने चार साल का computer का course कर दिया, बाद में आपको पता चला है कि मेरे को computer पसंद नहीं है, मेरे को sales पसंद है या तो फिर मेरे को गाना गाना पसंद है, तो मतलब चार साल आपके गए, वेस्ट हो गए, तो ये issue है college इसका, you know, it's not really with college, लेकिन student का भी issue है, कि यार, वो अपने interest बिना देखे, अपने आपको commit कर देता है, तो I hope आपको ये video पसंद आया होगा, अगर आपको कुछ भी question ह comment है, तो please नीचे के video section में post कीजे, और अगर आपकी life में कोई ऐसा example आया है, जुनोंने बीना college degree के, या तो फिर relevant degree के, सिवाए एक अच्छा career बनाया है, तो please आप उसको नीचे video comment में share कीजे, में भी हो सकता है, मैं उस person का अपने channel पे interview भी ले लू, thank you very much for watching.